मल्टीबैगर स्टॉक्स टाटा के इस शेयर ने किया कमाल, तीन साल में ही नौ गुना बढ़ा दिया पैसा, अब क्या करे स्टॉक्स। टाटा मोटर्स के शेयर ने करीब तीन साल में ही 830 फीसदी का रिटर्न दिया है। ब्रोकरेज के मुताबिक इसमें अब भी शानदार कमाई का मौका है और मौजूदा लेवल से यह 21 फीसदी से ज्यादा ऊपर चढ़ सकता है। इसके शेयर अभी बीएसई पर छह सौ सात दशमलव एक पाँच रुपये पर हैं। मल्टीबैगर स्टॉक्स टाटा भरोसे का नाम माना जाता है और इसने share market अपना भरोसा कायम रखा है। टाटा मोटर्स के शेयरों ने निवेशकों को बेतहाशा रिटर्न दिया है। लॉन्ग टर्म के साथ साथ यह कम टाइम फ्रेम में भी शानदार स्टॉक साबित हुआ है। कोरोना महामारी के दौरान शेयर फर्श पर लौट गए थे और उस दौरान मजबूत फंडामेंटल वाले शेयरों में पैसे लगाकर निवेशकों ने शानदार कमाई की है। ऐसे ही टाटा मोटर्स के शेयर करीब तीन साल में ही 830 फीसदी का रिटर्न दिया है। ब्रोकरेज के मुताबिक इसमें अब भी शानदार कमाई का मौका है और मौजूदा लेवल से यह 21 फीसदी से ज्यादा ऊपर चढ़ सकता है। इसके शेयर अभी बीएसई पर छह सौ सात दशमलव एक पाँच रुपये पर हैं। टाटा मोटर्स ने कैसा रिटर्न दिया है? टाटा मोटर्स के शेयर 3 अप्रैल 2020 को महज पैंसठ दशमलव दो शून्य रुपये पर थे। अब यह छह सौ सात दशमलव एक पाँच रुपये पर है, यानी कि महज तीन साल में इसने निवेशकों की पूंजी करीब 830 फीसदी बढ़ा दी है। अब पिछले एक साल में शेयरों के चाल की बात करें तो पिछले साल 26 दिसंबर 2022 को यह एक साल के निचले स्तर तीन सौ पचहत्तर दशमलव पाँच शून्य रुपये पर था। इसके बाद सात महीने में यह सतहत्तर फीसदी से अधिक उछलकर 26 जुलाई 2023 को एक साल के हाई छह सौ पैंसठ दशमलव तीन शून्य रुपये पर पहुंच गया। इस हाई लेवल से फिलहाल यह करीब नौ फीसदी डिस्काउंट पर है। अब आगे क्या है रुझान? एनालिस्ट्स के मुताबिक जेएलआर के मजबूत ऑर्डर बैकलॉग, बढ़ती मांग, इलेक्ट्रिक वाहनों ईवी को लेकर बढ़ती जागरूकता और इंडस्ट्री के बेहतर रुझान से टाटा मोटर्स को सपोर्ट मिल रहा है। घरेलू brokerage firm Geojit financial services ने इसकी रेटिंग को अपग्रेड कर खरीदारी कर दिया है और टारगेट प्राइस भी बढ़ाकर सात सौ सैंतीस रुपये कर दिया है। एक और ब्रोकरेज फर्म एमकाय एमके ने सात सौ पचास रुपये के टारगेट प्राइस पर इसकी खरीदारी की रेटिंग को बरकरार रखा है। हालांकि ब्रोकरेज ने वित्त वर्ष 24 के कंसोलिडेटेड ईपीएस के अनुमान को चौरासी फीसदी और वित्त वर्ष 2025 के कंसोलिडेटेड ईपीएस को 45 फीसदी बढ़ा दिया है। कैसी है वित्तीय सेहत? टाटा मोटर्स के लिए चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही बहुत शानदार रही।
लग्जरी कारों की मजबूत डिमांड के साथ साथ कॉमर्शियल और पैसेंजर व्हीकल्स सेगमेंट में मजबूत ग्रोथ से इसकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ी। सप्लाई चेन की दिक्कतें हल होने से इसका प्रोडक्शन भी बढ़ा। इसके चलते जून तिमाही में कंपनी को उम्मीद से अधिक करीब 3,203 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ, जबकि एक साल पहले की समान अवधि में इसे 5,007 करोड़ रुपए का घाटा हुआ था। कंसोलिडेटेड ऑपरेशनल रेवेन्यू भी इस दौरान बयालीस फीसदी बढ़कर एक दशमलव शून्य दो लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गया। प्राइसिंग में सुधार के चलते पैसेंजर व्हीकल्स सेगमेंट में ग्यारह फीसदी की ग्रोथ दिखी। हालांकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की अधिक हिस्सेदारी और फिक्स्ड एक्सपेंसेज में बढ़ोतरी के चलते इसका ऑपरेटिंग मार्जिन गिरकर पाँच दशमलव तीन फीसदी पर आ गया। घरेलू थोक बिक्री सात दशमलव छह फीसदी और खुदरा बिक्री छह फीसदी बढ़ी।